दोस्तों स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। आज की वीडियो आप लोगों के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है, क्योंकि मैं आपको इस वीडियो में shuttering का जब आप काम करते हैं, यानी कि जब Slab की shuttering कर रहे होते हैं, तो हमें ऐसी कौन से पॉइंट्स हैं या कौन सी ऐसी चेकलिस्ट है जो साइट पे काम होते हुए चेक करना चाहिए। चाहे आप एक ऑनर हैं, ठेकेदार हैं या आप एक साइट सुपरवाइज़र भी हैं, तो भी ये वीडियो आप लोगों के लिए काफ़ी हेल्प करने वाली है। क्योंकि जैसे आप देख ही पा रहे होंगे मैं एक साइट पे हूँ और मैं आपको बहुत अच्छे से समझा पाऊँगा, वर्बली नहीं प्रैक्टिकल चीज़ें दिखाऊंगा, ताकि बहुत सारे डाउट आपके क्लियर हो जाएं। और फिर भी कोई डाउट हो तो आप कमेंट में टाइप करना, बट उसके लिए आपको वीडियो एंड तक देखनी पड़ेगी। सबसे पहले मैं आपको सजेस्ट करूंगा, जब आप कोई भी shuttering कॉन्ट्रैक्टर से या ठेकेदार से डील करते हैं तो आप उससे एक अपना पहला पॉइंट रखिए कि जो भी आप मटेरियल यूज़ करने वाले हैं, जैसे कि यहाँ आप देख रहे हो प्लाई यूज़ हुई है, नीचे आप देखोगे तो जो बल्ली होती हैं, और जैसे ये बल्ली लगी हुई है, ये बल्ली लगी है, ठीक है, वो आपकी एकदम प्रॉपर क्वालिटी की होनी चाहिए, मतलब अच्छी क्वालिटी की होनी चाहिए। यानी कि मान लीजिए कि मैं आपको बोलूँ, यहाँ आप देखोगे तो आपको सारी प्लाइयाँ बहुत ही अच्छे से मिलेंगी देखने को, प्रॉपर साइज है उसके, जहाँ पे कटिंग की ज़रूरत पड़ती है वहाँ कटिंग भी एकदम सही तरीके से लगाई गई है, कोई गैप वगैरह नहीं है। तो अब होता क्या है ना कि ये shuttering का जो मटेरियल होता है ना, ये हमेशा नया तो नहीं हो सकता, क्योंकि एक प्लाई कई सारी कई बार यूज़ होती है और जब जाके वो ख़राब हो जाती है, जैसे आप देखोगे कि यहाँ पे ये जो प्लाई यूज़ हो रही है ये अभी थोड़ी नई सी है, और यहाँ आप देखोगे कि यहाँ पे थोड़ी सी वो ओल्ड हो चुकी है, ख़राब हो चुकी है। तो जितनी ख़राब हो चुकी होती है, कटिंग कट पीस निकाल के जितना यूजेबल हो सकता है उतना यूज़ करते हैं। लेकिन कुछ लोग क्या करते हैं कि कॉस्ट कम करने के लिए या फिर उनके पास मटेरियल की कमी हो हाँ, के चलते वो उन्हीं प्लाई को, उन्हीं बल्ली को यूज़ करते रहते हैं जब तक उसमें कोई ऐसी दिक्कत ना आए कि कुछ ज़्यादा ही ख़राब हो जाए। तो जो गली हुई है या फिर वो कह लीजिए कि आपका मटेरियल प्रॉपर क्वालिटी में होना चाहिए, गला हुआ बिल्कुल नहीं होना चाहिए, क्योंकि उससे फिर दिक्कत आती है जब आप इसमें सरिया बांधते हैं, आपकी कंक्रीटिंग होती है, Slab से ऊपर भी Slab casting होती है, तो वहाँ पर सेटलमेंट होने के चांसेस हो जाते हैं। साथ ही यहाँ पर मैं एक चीज़ और बोलूँगा कि ये जो बल्ली है, अक्सर एक चीज़ और मैं आपको सजेस्ट कर देता हूँ, ये बल्ली की जो हाइट होती है, जैसे आप नीचे देखोगे यहाँ पे बल्ली हमारी लगी हुई हैं, तो आपकी छत की हाइट है दस फीट, सपोज that कि आपकी छत की हाइट फीट दस फीट है, तो आप उसको बोलिए कि भाई मेरे को मेरी हाइट के हिसाब से जो भी उसमें आपका लेंथ आएगा, कटिंग जो भी एरिया हाइट हमारा डिडक्ट करने के बाद Beam का या Slab का, उतनी लेंथ में मेरे को बल्ली चाहिए, उसके नीचे मेरे को ज़्यादा कोई ईंटें ब्रिक्स नहीं लगानी है। जैसे साइड में आप देखोगे, मैं थोड़ा जूम कर देता हूँ, यहाँ पे यहाँ आप देखोगे कि कुछ ब्रिक्स का यूज़ किया गया है ताकि ये ऊपर तक जिसकी हाइट है वो आ पाए। तो ऐसा आपको नहीं करना है मेरे हिसाब से। मैं आपको ये कहूँगा कि अगर एक दो जगह हो रहा है तो ठीक है, लेकिन अगर आपकी सारी बल्लियों में ऐसा हो रहा है तो फिर आपको नहीं करना चाहिए। क्योंकि क्या होता है कि जब आपकी कास्टिंग हो रही होती है, वाइब्रेटर भी चलता है, लेबर भी चलती है, उस पर कंपन होता है, फिर हल्का सा अप डाउन भी होता है चलने फिरने से। तो ये अक्सर देखा गया है कि ब्रिक्स हट जाती हैं कम कंप्रेशन की वजह से, इसमें वाइब्रेटेशन वाइब्रेट की वजह से, तो वहाँ पे भी सेटलमेंट होने के चांसेस हो जाते हैं। तो ये हमें पहला ध्यान रखना है। उसके बाद जैसे मान लीजिए कि आपने ये प्लाई लगा दी है, ठीक है, आपने ये Plywood लगा दिया है। अब इन Plywood के आपस में जो आप देख रहे हो, जैसे यहाँ जंक्शन बन रहा है, ये जॉइंट्स जा रहे हैं, ये जितने जॉइंट्स जा रहे हैं थोड़े से नेग्लिजिबल ही रहे हैं, मतलब ये ना के बराबर ही जॉइंट्स आपको दिखाई दें, क्योंकि देखो जब इसमें जॉइंट टुकड़ा लगेगा तो जॉइंट्स तो आएगा आएगा, इसमें आपको ये चीज़ तो एक्सेप्ट करनी पड़ेगी। लेकिन जब आ रहे हैं तो उस पर हमें जो टेप होता है हमारा, ठीक है, वो टेप हमें ज़रूर लगाना है। जैसे आप देख रहे हो यहाँ पे थोड़ा ज़्यादा है, ठीक है। अब यहाँ पे क्या होगा, अगर आप टेप नहीं लगाएंगे, जो कि shuttering का टेप आता है, जैसे आप यहाँ देख भी रहे हो कुछ कुछ जगह पे लग रहा होगा आपको, जो पुराना ये यूज़ हुआ होगा किसी साइड पे, तो हमें टेप का ज़रूर यूज़ करना है। उसके पीछे कारण यही हो जाता है कि जो आपकी कंक्रीटिंग जब पोर की जाएगी यहाँ पे, तो उसकी जो सीमेंट स्लरी है वो नीचे पेनिट्रेट ना हो, ना गिरे। अगर ऐसा होता है तो हमारा जो मटेरियल है कास्टिंग होते समय जो सीमेंट का स्लरी घोल कह लीजिए, वो नीचे गिर जाएगा और उससे हमारे Slab में सेग्रीशन या हनीकॉम्ब आने के चांसेस ज़्यादा हो जाते हैं। तो जब आप वाइब्रेटर भी यूज़ करोगे तो यहाँ पे नीचे जाएगा। इससे अच्छा है कि आप इसमें टेपिंग करें, टेपिंग प्रॉपर तरीके से करें। जैसे आप ये देख रहे हो इस तरीके की टेपिंग होती है, ये सब चीज़ें। अब हम बात करते हैं जब हमारा ये केस आ जाता है, जैसे हमारा ये Column है, Column से हमारा जब हम उसकी Beam की shuttering कर रहे होते हैं तो ये इतना सारा गैप आपको दिख रहा होगा, ये टेप से नहीं रुकने वाला, ठीक है, ये वाला जो जॉइंट्स है ये टेप से नहीं रुकेगा। तो इस तरह के जो जॉइंट्स होते हैं, इस तरह की जो गैपिंग हमें देखने को मिलती है, वहाँ पे आप जो बोरी होती है बोरी का यूज़ कर सकते हैं, या फिर छोटे छोटे टुकड़े आते हैं उनको यूज़ कर सकते हैं बची हुई shuttering का, या जो आपका सीमेंट का बैग भी होता है देसी तरीके से लोग उसको भी यूज़ करते हैं। जैसे मान लीजिए यहाँ पे बहुत ही छोटा सा टुकड़ा लगाया हुआ है, इस तरह के टुकड़े लगा के भी इस तरह के जॉइंट्स को फिलअप कर सकते हैं ताकि कंक्रीट नीचे ना गिरे। तो I hope आपको ये तो यहाँ तक क्लियर हो गया होगा। अभी एक मेन काम जो आता है मैं आपको बताता हूँ। मान लीजिए कि सारी shuttering उसने कर दी। अक्सर क्या होता है कि कभी-कभी कुछ गलतियाँ हो जाती हैं, जैसे कि यहाँ पे Beam है, ये एक Beam है, ये एक Beam है और उस साइड भी Beam है, मतलब लगभग हर जगह पे Beam है। अब बिल्डिंग में या घर में कभी-कभार Beam के साइज जो होते हैं वो डिफरेंट होते हैं, यानी कि मान लीजिए कि कोई डेप्थ है आपकी, कोई आपकी एक फीट की डेप्थ है नीचे, तो कहीं आपको एक फीट से ज़्यादा भी देनी पड़ती है और कहीं आपको एक फीट से कम भी देनी पड़ती है। तो उस हिसाब से आपको shuttering का जो बॉटम होता है वो उस तरीके से प्लान करना है। कुछ ऐसी साइडों पे भी मैंने देखा जहाँ पर क्या हुआ कि जो Beam की ये बॉटम है वो ज़्यादा होनी थी पर कर दी कम। जब आप shuttering कर, सरिया बांधते हैं तब जाके पता चलता है ड्राइंग को देखने के बाद। तो ड्राइंग अगर आपने बनवा रखी है तो आप उसको बताइए, समझाइए। ये बहुत ही चेकलिस्ट प्रायोरिटी का काम हो जाता है कि हाँ ये मेरी चेकलिस्ट होनी चाहिए, जिससे अगर shuttering पे काम एक बार स्टार्ट हो जाता है तो फिर बाद में इसको ठीक करने में बहुत ज़्यादा झंझट होती है। तो Beam का ही ध्यान रखें। साथ ही अब बात कर लेते हैं, अगर आप कोई कैंटिलीवर Beam दे रहे हैं। कैंटिलीवर Beam क्या होता है, जैसे कि आप यहाँ देखोगे, यहाँ पे आपको छज्जा निकलता हुआ दिख रहा है, तो ये जो Beam है ये कैंटिलीवर Beam जा रहा है, जहाँ पे हमें एक साइड से सपोर्ट होता है। इसमें हमेशा shuttering जो है आप थोड़ा सा इंक्लाइंड वे में दें, जैसे आप देख रहे हो। Beam को मैं सजेस्ट करूंगा कि आप जो है इंक्लाइंड वे में Beam की shuttering दें या Beam दें आप छज्जे में। अब होता क्या है, जैसे कि यहाँ पे आपको एग्जाम्पल यहाँ पे बहुत अच्छे से मिल जाएगा। ये आप देखोगे कि यहाँ पे एक छज्जा निकला हुआ है, थोड़ा सा उठा हुआ है, ये तिरछा Beam है ये ऐसे, तो आपका जो लोड है वो ट्रांसफ़र ऐसे हो जाता है, ठीक है। जैसे आप देख रहे हो वहाँ थोड़ी क्रैक्स भी आई हुई हैं, शायद वो प्लास्टर की क्रैक्स हैं। तो ये जो Beam आप देख रहे हो इस तरीके से, इसकी shuttering थोड़ी आपको अप करके रखनी है और इंक्लाइंड वे में डालना है। नीचे जो आप अपना सीधा बॉटम में रख देते हो, प्लेन Beam जो देते हो जैसे आ रहा है, ऐसे ना करो, क्योंकि ये इतना लोड ईजिली ट्रांसफ़र नहीं करेगा जितना ये कर देगा। और छत की shuttering जो हमारी छज्जे की होती है वो भी थोड़ी अप करके रखनी है, थोड़ी उठा के रखनी है और स्लोप मेंटेन करना है थोड़ा सा, ठीक है, ताकि जब आपको सरिया डलेगा तो ऑलरेडी थोड़ा डाउन हो जाएगा, थोड़ा फ्लेक्सिबल होती हैं चीज़ें। अभी हम एक चीज़ और बात कर लेते हैं जो सबसे ज़्यादा ज़रूरी हो जाएगा। आपको एक चीज़ दिख रहा होगा, यहाँ पे कुछ हमने मार्किंग कर रखी है, जैसे मार्किंग ये है, ये कर रखी है मार्किंग, और आपको ज़्यादातर आपको Column पे सरियों पे एक धागा या थ्रेड बना हुआ दिख रहा होगा। ये जैसे आप देख रहे हो, ये येलो कलर का आपको धागा दिख रहा है, अक्सर हर जगह पे दिख रहा होगा। सॉरी मैं उंगली हटा देता हूँ, देखो वहाँ दिख रहा है आपको, ठीक है। ये अब ये है क्या, अब यहाँ पे आपका आता है सबसे ज़्यादा ज़रूरी काम। यहाँ ये चीज़ करके आप अपना अच्छा पैसा भी सेव कर सकते हैं। ये है shuttering की लेबलिंग करना। अगर आपने shuttering कर दी और आपने लेबलिंग नहीं निकाली उसकी कि कहाँ पे हमें डाउन रखना है, कहाँ अप रखना है, कहाँ स्लोप निकालना है, क्या पूरी प्रॉपर shuttering लेबल में है या नहीं है, अगर ये नहीं करी तो दिक्कत आ सकती है। आपका मटेरियल कहीं पे डाउन होने की वजह से ज़्यादा लग सकता है, लोड आ सकता है, shuttering फेल भी हो सकती है, ये मैं कहूँगा। तो पहले हमें लेबल निकाल लेना है। लेबल जहाँ जहाँ हमें स्लोप अप रखना है, डाउन, जैसे आपका ड्रेनेज का जो पार्ट रहेगा, जो आपने रेन वाटर पाइप आप दे रहे होगे अपने हिसाब से, जहाँ भी आप देना चाह रहे होगे उस हिसाब से वहाँ पे हमें स्लोप निकालना होता है। तो हमने इस वीडियो में बात करा, हमने बात करा प्लाई की और बल्ली की क्वालिटी को लेके, हमने बात करा जब आप इसमें बिछा रहे होते हैं प्लाई तो उसमें गैपिंग नहीं रहे, टेपिंग का यूज़ करें, जॉइंट्स प्रॉपर करें, साइज़ को ध्यान में रखें कहाँ पे कौन सा Beam का साइज़ है। हमने छज्जे को लेके बात करी, हमने लेबलिंग को लेके बात करी। जैसे आप देख रहे हो ये लेबल आप अपने shuttering वाले से सामने से चेक करें कि कितना लेवल है, वो आपको धागा बांध के दिखाएगा और बाटल लेवल पाइप से लेबल करके दिखाएगा और आपको एक जगह जगह पे या तो कोई डंडा या फिर कोई पाइप से आपको मेज़र करके दिखा देगा कि लेवल निकल गया है। एक वीडियो मैं आपको, आपके लिए नेक्स्ट एक नई वीडियो बना दूंगा जिसमें मैं लेबल कैसे निकालते हैं वो दिखा दूंगा। तो I hope आपको ये चीज़ें क्लियर हो गई होंगी। और इससे रिलेटेड कोई भी आपका डाउट है तो मुझे प्लीज़ एक बार बता देना। और मैं आपको एक चीज़ और बताता हूँ कि छत की शटरिंग हटाते कितने दिन बाद है कास्टिंग होने के बाद, तो आप डिपेंड करता है बड़े बड़े स्पैन को लेके कि काफ़ी कितना बड़ा स्पैन है, फिर भी मैं सजेस्ट करूँगा कि आप 18 से 21 दिन के बीच में शटरिंग हटा सकते हैं, ठीक है, नॉर्मल। तो thank you for watching video, मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.